Hello everyone, कैसे हैं आप सब? देखिए आज मैं आपको बिल्कुल नए डिजाइन का ये टेबल मैट बनाना सिखाऊंगी friends आप इसको डोर मेट भी बना सकते हो, थोड़ा सा बड़ा बना के पूजा का आसन भी बना सकते हो कोई भी आप इसको अपने requirement से जो भी आपको चाहिए वो बना सकते हो तो friends देखिए मैंने इसमें आमने सामने flower set किये हैं आप देख लीजिए और अगर आप कोई multi color का बनाना है चारों ही flower आपने अलग-अलग बनाने हैं तो वो भी आप बना सकते हो और आमने सामने कैसे बनाओगे तो वो भी आप आसानी से बना सकते हो एक flower बनाके फिर दूसरा दूसरे color से बनाना जब आप third flower बनाओ तो आप first वाले color से बनाना तो ऐसे आपके आमने सामने हो जाएंगे और जो second वाला बना हुआ आप fourth वाला बनाना तो आपके ऐसे set हो जाएंगे और देखे फ्रेंट्स ये जालर का डिजाइन ये इसके डिजाइन ये इसके साथ साथ बनेगा और ये बहुत ही आसान है तो प्लीज डिजाइन को समझने के लिए वीडियो को आप end तक देखिए और अगर ये आपको डिजाइन पसंद आया हो तो फ्रेंट्स प्लीज लाइक किजिए लाइक करना मत भूलिए ये देखिए ये मैंने चुनियों से बनाया है ये देखिए मेरे पास चुन्नी है चुन्नी की फ्रेंट्स मैंने इतनी चोड़ी चोड़ी पटियां बनाई है ये देखिए और आठ नंबर की निडल्स का मैं इसमें योज किया है तो देखिए इसमें आप चार के मुल्किपल में ही आप इसमें फंदे डालिएगा फ्रेंड्स है यह देखिए तो मैं इसमें यह मेरा 32 फंदे का है 32 फंदे मैं बताऊंगे देखिए simple हमने एक नोट लगाई ऐसे हम इसमें फंदे डाल देंगे 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ऐसे हम इसमें मैं इसमें 32 फंदे डाल देती हूँ उसके बाद फिर मैं आपको आगे का बताऊंगे इसमें मैंने फंदे डाल लिये हैं फंदे डालने के बाद एक रो हम इसमें ऐसे ही simple बनाएंगे बिल्कुल ऐसे आप इसको उल्टा-ल्टा बना के इस रो को आप complete करिए तो इस रो को friends मैं complete कर लिते हूँ ऐसे ही हम end तक बनाएंगे यह देखिए बहुत ही simple है इससे simple आपने डॉर्मेट नहीं देखा होगा और देखने में लगता है कि बहुत ज़्यादा difficult है लेकिन बहुत ही आसान तरीके से मैं आपको बताऊंगी यह देखिए तो इस रोको मैं उतार लेती हूँ देखिए बिल्कुल end में आ गए है हम इसको note वाले फंदे को भी हम बना लेंगे एक रो हमने उतार ले इस side से भी हम इसको ऐसे ही बनाएंगे और इस पट्टी को आप इसमें ऐसे ही लपेट लीजिए इस side से भी हम ऐसे ही दोनों side से हमने इसको उल्टा उल्टा बनाना है इस देखिए ऐसे ही हम इसको बनाएंगे देखिए सारे फंडे हमने बना लिये हैं और किनारे के फंडे को आप friends इसको सीधा बनाएंगे हर बार इसको किनारे वाले फंडे को आप थैड़ को ऐसे करके पत्ति को पीछे करके या पूं से बनाओ तो इसको आप ऐसे सीधा बनाएंगे अब देखिए दो रो हमने friends उतार ली है जब हमने दो रो उतार रही है तब हमारी एक लाइन बनी है यह देखिए ऐसी friends हमने तीन लाइन और बनानी है ये देखिए आप इसमें ये मैंने 4-4 लाइन बना रखी हैं तो 8 रो हम बीच में इसमें बनाते हैं तो मैं ऐसे 1 हमने बना ली और 3 हम ये और बनाएंगे उसके बाद फिर मैं आपको उपर का बताऊंगी तो इसमें मैंने 2 रो उतार ली ये 6 रो मैं और उतारूंगी उसके बाद मैं आपको आगे का बताऊ ये देखिए ये दोनों साइड से 1, 2, 3, 4 4 मैंने ये लाइन बना ली हैं 8 रो टोटल मैंने इसमें उतारी हैं और देखिए फ्रेंट्स किनारे का फंदाज यहां पे आपके चैंसी बनती जाएगी अब देखिए अब हमें क्या करना द्यान से देखिए ये हमारी बैक साइड है, उल्टी साइड है तो अब हम अपने फंदे गटाएंगे दो फंदे का एक बना दिया एक फंदा गटा लिया ये हमने दूसरा फंदा गटा लिया ये हमने तीसरा फंदा गटा लिया और जब हम चोथा फंदा फ्रेंड्स गटाएंगे तो हम यहाँ पे second color add करेंगे इस चीज का आप ध्यान रखिए जब आप fourth फंदा गटाओगे तो second color आप यूज करिएगा इसको आप ऐसे देखिए ऐसे खीच के इस वारे पट्टी को टाइट कर दीजिए और इस पट्टी को इसके आप ऐसे ऐसे ले लिजिए दूसरा color हमारा यहाँ पे add हो गया है चार फंदे हमने गटा लिये देखिए एक एक फ्लावर आपका इसके साथ सेट होता जाएगा फ्रेंड्स एक ही बार हमने इसकी सिलाई करनी है एंड में अपने आप एक फ्लावर दूसरे के साथ ऐसे ही जुड़ता चला जाएगा यह देखिए second color हमने लगा के पूरी row complete कर ली है इस पर हम इसको ऐसे ही बनाएंगे हमने इसमें color लगाया है यह देखिए और इस साइड से ऐसे उतार लेंगे थेर्ड अपने तरफ लेके आएंगे और इस रोप को भी ऐसे ही उतार देंगे और उपर भी फ्रेंड्स हम ऐसे ही बनाएंगे छे रो और उतारेंगे जैसा मैंने निचे बनाया है एक पर मैं इस रोप को complete कर लूँ फिर मां आपको समझाओंगी फिर मां आपको इसको उपर तक बना के दिखाओंगे फ्लावर को सेम बनेगा ऐसे ही आठ रो बनाने के बाद आठ रो में हमारी चार लाइन बनेंगी उसके बाद आपने बैक साइड से चार फंदे हम गटाएंगे तीन फंदे उसी कलर से गटाएंगे और फोर्थ वाला फंदा जो भी आप कलर लगाओ आप उस कलर से गटाएगा देखिए इस के नारे के को हम सीथा बना लेएगे यह देखिए यह हमारे दो रो में एक लाइन बन गई तो ऐसी ही हम इसमें तीन लाइन और बनाएंगे और फिर हम यही से इसी साइड से हम उसमें तीन फंदे गटा देंगे और जब यह तीन फंदे उस कलर से गटाएंगे फोर्थ वाला गटाएंगे तो हम अपना इसमें यह वाला परपल कलर इसमें लगा लेंगे फोर्थ वाला फंदा भी गट जाएगा और हमारा कलर भी एड हो जाएगा तो फ्रेंड्स चार-चार फंदे गटाते हुए मैं यहाँ उपर तक आ जाऊंगे बिल्कुल चार फंदे मेरे बच जाएंगे तब हमारा यह एक फ्लावर कंप्लीट होगा तो मैं इसको बना लिती हूँ आप भी बना लीजिए फिर मैं आपको उपर का बताऊंगे देखिए इस कलर की भी मैंने यह आठ रो बना ली है चार लाइन हमारी बन गई है जैसी हमारी निचे थी यह देखिए फिर से हमने यहाँ से अपने फंदे गटाने है तो देखिए दो का एक किया एक फंदा गटा लिया वापस निडल में डालेंगे फिर से दो का एक करेंगे दूसरा फंदा हमने गटा लिया यह हमने तीसरा फंदा गटा लिया देखें, तीन फंद हैं हमारे गटगे, फॉर्थ वाला फंदा हम अपना इसी color से गटाएंगे, आप इसको friends मैंने दो color लगाए हैं, आप इसमें multi color भी लगा सकते, कोई भी आप color लगाओ, फॉर्थ वाला फंदा आप उसी से गटाएगा, और फिर हम यहाँ पर अपना, क्यो 4 फंदे हम उपर गटाते जाएंगे ऐसे ही 8-8 रो बनाते जाएंगे उपर हमारे 4 फंदे बच जाएंगे 4 फंदे की भी मैं 8 रो बनाके उसके बाद हम उपर का बनाएंगे ये एक side का flower हमारा complete हो जाएगा तो मैं इसको बना लेती हूँ फिर मैं आपको उपर का दिखाऊँ लिए देखिए इस कलर की भी मैंने ये आठ रो बना ली है चार लाइन हमारी बन गई है जैसी हमारी नीचे थी ये देखिए फिर से हमने यहां से अपने फंदे गटाने है तो देखिए दो का एक किया एक फंदा गटा लिया वापस निड अपना इसी कलर से गटाएंगे आप इसको फ्रेंड्स मैंने दो कलर लगाए हैं आप इसमें मल्टी कलर भी लगा सकते कोई भी आप कलर लगाओ फोर्थ वाला फंदा आप उसी से गटाएगा और फिर हम यहां पर अपना क्यूंकि हमने दूसरा कलर लगाना है तो फोर्थ पला फंदा आप अपने दूसरे color से गटाईए help और फ्रेंटस ऐसे करके हम इसकी भी हम ऐसे ही about रो वनाएंग फ्रेंट यहाम जो साइब शायेगे एसे ही आथ रहुत रो बनाते जाएंगे उपर हमार ही चार फंदे बच जाएंगे, चार फंदे की भी मैं आठ रो बनाके, उसके बाद हम उपर का बनाएंगे ये एक साइड का फ्लावर हमारा कम्प्लीट हो जाएगा, तो मैं इसको बना लेती हूँ फिर मैं आपको उपर का दिखाऊँ ये देखिए, ये मैंने सारे लाइन ऐसे बना ली है, ऐसे हम फंदे गटाते हुए आ गए है, उपर मेरे चार फंदे बच गए हैं ये देखिए, और ये पिछे से फ्रेंट्स, ऐसे ही आपने थ्रेड बैक साइड से उपर तक लेके आना है जैसे मैंने ये यहाँ पर छोड़ा था तो मैंने इसके साथ की साथ इसको मैंने टक कर लिया अब देखिए, यहाँ पर फिर से हम अपने फंदे गटाएंगे तो ध्यान से देखिए, यहाँ पर फिर हमारा एक बार चेंज आएगा, देखिए दो काई किया, एक दो और ये, ये फ्रेंट्स हम इसमें तीन फंदे गटाएंगे तीसरा फंदा हम अपने दूसरे कलर से बनाएंगे ध्यान से देखिए, इस लास्ट में हम एक फंदा क्योंकि हमने अपने निडल में रखना है अब हमारा यहाँ से फ्लावर बनेगा, तो उसके लिए हम एक फंदा इसमें रखेंगे और हम यहाँ पे तीन फंदे घटाएंगे ऊपर और तीसरे फंदे में हम अपना इसमें color add कर लेंगे तो आप देखिए जितने फ्रेंट्स हमने यहाँ पे नीचे फंदे डाले थे, उतने ही फंदे हमने इस साइड से उठाने हैं, तो वो कैसे उठाने हैं, आप देखिए, एक पट्टी में से हमने आप देने चेन हमें चार फंदे उठाने हैं एक मेरी नीडल में एक फंदा हम ऐसे उठाएंगे यह वाला यह जो चेन का फंदा है आप यह वाला फंदा ऐसे उठाएंगे और हम इसको ऐसे बना देंगे ध्यान से देखिये यह देखिए, यह हमारे हो गए 2 फंदे, अब एक ओर फंदा हम तिसरा फंदा ऐसे उठाएंगे, यह आपने चैन उठाने है, यह जो हमारी चैन है, यह जो चैन का यह वाला सिरा है पिछे वाला, इसमें से हमने यहां से फंदा लेना है, और हम इसको इसके साथ ऐसे उल्टा बना देंगे, यह देखिए हमारे तीन हो गए, एक फौर्थ वाला फंदा, एक और हम, चेन में से ऐसलि उठ जाएगा, यह जो चेन हम जो स्षी अफंदा बनाते हैं, उसमें से हम आसानी से उठ जाएगा, तो यह देखिए, चार फंदे हमारे इस पत्टी के होगे, चार हमने इस पट्टी के हर एक पट्टी में से हमने चार चार फन दे हम उठाएंगे तो देखिए अराम से आपको दिखाई देगा अलग से आप ऐसे इसको उठा लीजिए और हमने इसको ऐसे उठा बनाना है एक हो गया यह देखिए अलग से दिखाई देएंगे आपको बि और ये हमारा अब ऐसे उठा लीजे ये हो गया हमारा तीसरा और ये हो गया हमारा फोर्थ चोथा ये देखिए दो हमने बना ली और दोनों में से हमने आठ फंदे उठा लिये अब देखें फ्रेंड्स मेरी पट्टी छोटी हो गई इतनी बड़ी पट्टी जब आपकी रह जाए तभी आपने इसमें जोइंट लगाना है वो हमारा आसानी से लग जाएगा इसको आप ऐसे अंदर रखिए और पट्टी को ऐसे रोल करके ऐसे पकड़ लीजिए अब देखिए फिर से हम अपना एक फंदा उठाएंगे पहली लाइन में से ही आप ऐसे चेन वाला फंदा ऐसे उठा लीजिए इसको भी पकड़ के रखना है क्योंकि अभी हमारा जॉइंट इसमें लगा नहीं है फिर ये दूसरा उठा लेंगे हम ध्यान से देखिए दो हमने उठा लिए फिर हम ये तीसरा उठा लेंगे ऐसे देखिए अलग से आपको दिखाए देंगे अब जॉइंट हमारा लग गया इसको आप नीचे दबा लीजिए और ये हम लास्ट वाला फोर्थ वाला हम उठाएंगे इसको भी आप ऐसे ही इसमें दबा लीजिए ये देखिए चार हमने इसके उठा लिए तो फ्रेंड्स हम ऐसे ही मैं यहां तक फंदे उठाऊँगी 32 फंदे मैं ये सारे ही उठा लेती हूँ उसके बाद मैं आपको उपर का बताऊँगे ये देखिए लास्ट वाला फंदा भी हम बिल्कुल किनारे से उठा लेंगे इस वाले लाइन में से ये देखिए तो फ्रेंड्स आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंदरा, तीस और दो ये बतिस 32 फंदे हमने देखिए यहां से ऐसे बहुत इस सफाई के साथ हमारे ये उठे हैं तो अब हम क्या करेंगे अब हम इसको यहीं से उल्टा उल्टा बनाएंगे ध्यान से देखिए सारे इफंदे ये हम उल्टे उल्टे बना लेंगे और ऐसे ही फ्रेंड्स हम यहां पे 8 रो बनाएंगे जैसे नीचे हमने 4-4 लाइन बनाई है वैसे ही हम यहां पे भी साइड में 8 रो बनाएंगे ये पर मैं इस सारे फंदे उतार के दिखा दूँँ आपको मौती एजली हमारे उठ जाते हैं फ्रेंड्स और भूती सफाई के साथ उठते हैं हर चैन वाला फंदा आप हर लाइन में इसे चैन वाला फंदा उठा लेजिए यह देखिए लाश्ट वाले को हम जैसे हम पहले बनाते थे ऐसे ही हम इसको सीधा बना देंगे यह देखिए और फिर से हम ऐसे ही बनाएंगे और फ्रेंड्स यहां पे भी में इतनी ही यह पट्टी बना लेती हैं अधू does कि आचपने कि आच यहां है यहां पे इस साइड़ निकाल ली में और फ्रेंड्स हम फंदा बाइंग सी बंद करैंग जैसे हम यही साइड़ इस साइड़ नहीं करने है तो देखिए इसी साइड से हमने यहां पे फंदे फिर से हमें यहां पे फंदे अपने बंद करेंगे बार ओर देख लीजिए यह हमने तो का एक किया वापस डालेंगे नेडल में यह दूसरा फंदा हमने गटा लिया वापस डालेंगे यह हमने तीसरा फंदा गटा लिया अब यहां पे फ लगाईए क्योंकि हमने फ्रेंड्स ऐसे ऐसे तीन फ्लावर हमारे में दिखा दू और बनेंगे यहां पे हमारे तीन फ्लावर इसके और बनेंगे तो मैं यहां पे एक और कलर इसमें मैं एड़ करूंगी जो मैंने आपको यह पिंक कलर का दिखाया था यह वाला अब यह स्क्राइब तो मैं तार्टिंग करके तो यहां पर मैं इसमें कलर को इसमें इसमें कलरचेंज करोंगी इसमें और इसमें इसमें जैसे रेखत नतार हमारे लगनें ठीक है तो मैंने आपको यह भी दिखा दिया है और मैं आपको इसमें टीसरा कलर और एक और लगाके वह भी मैं आपको दिखाऊँगी जैसे आपके अपनी चौैस है जैसे आप बनाना चाहो वैसे आप बना लीजिए फोर्थ फंदा अब हम गटाएंगे तो इसमें मैं आपना जैसे हमने नीचे किया कलर चेंज कर लेंगे इसको टाइट कर दीजिए और इसको भी आप इसी के अंदर ऐसे रोल कर लीजिए चार फंदे हमारे कट गे कलर हमने इसमें दूसरा एड कर लिया जैसे हमने वो नीचे वाला फ्लावर बनाया था ऐसे ही हम इसमें अब बनाएंगे इसकी भी हम आठ फ्रो बनाएंगे और फिर इस साइड से ही हम इसमें चार फंदे कटा देंगे अब मैं ये दो कलर से बनाओंगी ये दो पिंक मैं छोड़ दूँगी ये दो कलर से बनाओंगी पिंक मैं आगे वाले फ्लावर में लगाओंगी तो मैं ये दो कलर से ऐसे ही इसको बना ले तो जब मेरे उपर चार फंदे बच जाएंगे तब तक मैं इसको बनाओंगी उसके अपनने के बाद फिर से हम अपने फंदे घठाएंगे तोड़ा साइस में चेंज आएगा फ्रेंट्स वाप ध्यान से देखिए एक हमने घठा लिया यह हमने दूसरा घठा लिया तीसरा हम तीनी फंदे हम इसमें गटाएंगे हम अपना ये कलर उपर लेके आएंगे और हम इससे गटा देंगे इसको थोड़ा साथ खेज दीजिए एक फंदा हम यहाँ पर रखेंगे आप देखें फ्रेंड्स पहले हमने फंदे 32 फंदे हमने जब हमारे पास एक ही पार्ट था तो आ कर देखं लेक्ट तो आप कोड़ा स्यूद्ध मत हो जाना कि आपने यह तक फंदे उठाने है नहीं आपने यहां तक इसके एक ही पार्ट के फंदे उठाने है इसको अभी हम नहीं चेड़ेंगे हम यह था फ्लावर हम बनाएंगे यह देखेए एक हमारा यह बन गया दूस और यह प्पंदा हम झैसे ही हम जैसे हमने पहले उठाए थे इसे ही हम चाउने डोप्वेंगे do मैं त सिह देकिए कर 익 ίह हमने कि मों देखाली और यह हमने सट करफ इस वहाला उड फोर्थ वाला का लिए एक लाइन में से हमने चार फंदे उठाने है, फिर हम ये आगे के चार आपको अलग से दिखाए देंगे, देखिए, एक ये, एक बिल्कुल किनारे का ये, यहां से उठाएंगे, एक, दो, तीन, और चार, हर सब में आपने ऐसे ही चार चार फंदे ये आपको चैन दिखाए दे रही है, तो आप फ आपको ऊपर का बताऊंगे, मैं फंदे उठा लेती हूँ, ये देखिए, एक फंदा मेरा बचा हुआ है, ये मैंने उठा लिया, जब हम फ्रेंड से धर फ्लावर स्टार्ट करेंगे, तो यही तक हम अपने फंदे उठाएंगे, ये हम अपने आगे के नहीं उठाएंगे, और हम यहीं से वापस मूड जाएंगे, ये देखिए, एक, दो, तीन, चार, पान, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंदरा, तीस, और दो, बत्तिस, बत्तिस फंदे उठाने के बाद, फ्रेंड सामने इसको ऐसे ही उल्टा-उल्टा बनाना है, ये पूरी रोह हम ऐसे ही उल्टी-ल्टी बनाके कम्प्लीट करेंगे, तो मैं इसको कम्प्लीट कर लेती हूँ, ये देखिए फ्रेंड्स, यहां तक मैंने आपको बनाके दिखा दिया था, फिर मैंने ये फंदे उठाई थे, उसके बाद मैंने ये फ्लावर बनाया, ये क यहां से स्टार्टिंग की थी, फिर ये बनाया, यहां से मैंने आपको फंदे उठाए थे, हाफ, ये जब हमारी यहां से यहां तक लंबी लाएं थी, यहां तक फंदे उठा लिये थे हमने, और इसकी हमने स्टार्टिंग कर दी थी, तो इसकी स्टार्टिंग करने के बाद मैंने पहले इसको कम्प्लेट किया यहां तक बनाने के बाद फिर यहां 사से मैंने फंदे उठाएं false 32 उठाके और फिर मैंने इस फ्लाव को कम्प्लेट किया है तो देखिए एंड हमारा ऐसे होगा यहां तक यह आप यहां से यहां तक ही आपकी सिलाई करनी है इसकी यह देखे यह हमारे में फंदे उठाने से ही आपस में जूड़ जाता है तो देखिए अब हम इसको लास्ट में यह मेरे पास चार फंदे हैं तो मैं इनको घटा दूगे अब हम ये चारों ही फंदे इसी कलर से गटा देंगे एक हमने गटा लिया ये देखिए ये दूसरा गटा लिया ये देखिए ये तीन गट गट गए और चोथे वाले को फ्रेंड्स हम इसको ऐसे थूड़ा सा लूज करके और इसमें से हम ये निकाल देंगे और हम इसको ऐसे पक्का कर देंगे कि इशे if कि पकका हमारा हो गया और अच्छे सेagit कर देजिए और इसको एस्ट्रा को हम काट देंगे स्बस्था में अंदर की दहा देंगे यह देखे यह भी हमारा बनेगे कंपलीट हो गया अब हमने इसकी का स्ट़ाइ करनी है यहreteए यहां से ले और यहां तक, इसकी हम पहले हम उपर से इसके स्टार्टिंग कर लेंगे, यह देखिए, सोई में मैंने धागा डाल लिया है, तो अब हम यहां से इसके सिलाई करेंगे, यह देखिए, पहले हम इसके, दोनों सिरे, ऐसे पक्के कर लेंगे, इसको भी हम पट्टी को अंदर ही ले लेंगे, बाद में फिर हम इसको पाट देंगे, इसको पक्का कर लिया, अब इस पट्टी को हम एक्स्ट्रा को काट देंगे, यह देखिए, सिरे हमने दोनों मिला लिये हैं, एक्स्ट्रा आपका कोई भी थ्रेड हो, उसको आप ऐसे काट देज़े जब आप फिनिचिंग करूँगे, यह हमने कर लिए, अब इसकी फ्रेंड्स मैं अंदर तक ऐसे ही इसकी मैं सिलाई करूँगे, यहां से लेके और मैं यहां तक इसको सील लेती हूँ, उसके बाद फिर मैं आपको इसको सीधा करके दिखाओ, यह देखिए मैं बिल्कुल यहां तक आ गई हूँ, इसको सीलती हुई, अब हम इसको नीचे की साइड से सिलाई करेंगे, यह बैक साइड से भी फ्रेंड बहुत फिनिशिंग के साथ यह आपका बनके कंप्लीट होगा, और इसमें कोई भी बीच में होल नहीं बनता, इसको आप ऐसे अच्छे से सील देजिए, यह मैंने सीधी साइड से सिलाई की थी, क्योंकि मेरे पास फ्रेंड से दूसरे किलर का इसको अब हम पका करतेंगे, यह देखिए, यह बैक साइड से फ्रेंड हम अपना यह फ्रेंड ऐसे साइड से लेके आते हैं, यह आप देखिए, यह इसकी बैक साइड है, कोई भी आपको इसमें कहीं पे भी नोट नजर नहीं आएगी, और यह इसकी राइट साइड है, तो फ्रेंड बहुत ही प्यारा यह डिजाइन है, और बिलकुल सिंपल है, आप इसको अपनी च्वाइस से इसमें जितने कलर आप भर सकते हो, उतने कलर आप इसमें लगा सकते हो, जैसे हर पट्टी अलग अलग कलर की मल्टी कलर में भी से जो इसका डिजाइन है यह ऐसा लगेगा जैसे हम जालर का डिजाइन बनाते हैं तो बहुत ही सुन्दर यह है आप एक वाल इसको जुरूँ ट्राइए करना और फ्रेंड्स अगर आप कोई पसंद आया हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कर थैंक यू